क्या आप क्रेडिट कार्ड बनाने का सोच रहे हो? पैसा बाजार पे टीवी का ऐड देखकर कहीं आपने सोच तो नहीं लिया कि मैं भी उसके लिए अप्लाई कर दूं?
Paisabazaar step up credit card, बस कार्ड नो सवाल।
क्योंकि पैसा बाजार पर फ्री में क्रेडिट कार्ड मिल रहा है। अगर आप ऐसा कुछ सोच रहे हो तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देख लें, उसके बाद आपको समझ आ जाएगा क्या आपको पैसा बाजार वाला क्रेडिट कार्ड लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। हाय दोस्तों, मेरा नाम है सनी, देख रहे हैं Impartial Channel. टीवी पे इन दिनों धड़ल्ले से एक ऐड आ रहा है पैसा बाजार का, जिसमें ये शख्स कह रहा है कि आपका सिविल स्कोर खराब हो, सैलरी कम हो, आपका क्रेडिट स्कोर बेकार हो गया हो या आपका क्रेडिट स्कोर लो हो, तब भी आपको क्रेडिट कार्ड दे रहे हैं। अभी क्रेडिट कार्ड को रखते हैं साइड में। मैं आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछता हूँ। अगर आपके पास दस हज़ार रुपये हैं और मैं कहता हूँ मुझे वो दस हज़ार रुपये दे दो, बदले में मैं आपको सिक्स परसेंट का इंटरेस्ट दूंगा। अब आपने मुझे वो पैसा दे दिया और साल का मैं आपको छः प्रतिशत के हिसाब से आपको उसका ब्याज देता हूँ, मगर मैं आपको साथ में यही ऑफर देता हूँ कि आप भी मुझसे पैसा ले सकते हैं, मगर एक कंडीशन है, यहाँ मैं आपसे चार्ज करूँगा छत्तीस परसेंट साल का। तो कैसी रही ये डील? तो क्या आप मुझे अपना पैसा देना पसंद करेंगे? बताइए। क्या कहा? नहीं। जी हाँ, मगर पैसा बाजार में तो यही डील चल रही है। आपने ऐड तो देख लिया, वो क्रेडिट स्कोर नहीं देख रहे हैं, वो आपकी सैलरी नहीं देख रहे हैं, वो आपकी सैलरी तक नहीं देखते, मगर फिर भी आपको क्रेडिट कार्ड ऑफर कर रहे हैं। उसमें आपने एक चीज़ देखी होगी, तो उन्होंने क्या कहा है कि हम आपको आपकी FD के अगेंस्ट क्रेडिट कार्ड देंगे,
बस करवानी होगी एक FD और वो होते ही मिलेगा आपको अपना स्टेप अप कार्ड।
यानी कि आपसे पहले वो एक अमाउंट ले लेंगे एज ए सिक्योरिटी, उस पर वो कर देंगे उसकी FD, यानी कि आपने जो मुझे दस हज़ार दिया वही पैसा आपको पैसा बाजार को देना है और उस पर वो आपको रिटर्न दे रहे हैं सिक्स परसेंट का। उसके अगेंस्ट आपको एक इशू कर देते हैं हंड्रेड परसेंट क्रेडिट कार्ड, यानी कि अगर आपने दस हज़ार रुपये FD करवाई है पैसा बाजार में तो आपको दस हज़ार की credit limit का एक क्रेडिट कार्ड ऑफर हो जाता है। यहाँ तो सब कुछ ठीक है, मगर जब आप क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हैं उसकी पेमेंट के लिए यह कंपनी 45 टू 50 डेज की आपसे पेमेंट पीरियड का आपको क्रेडिट दे देती है। मगर अगर उसके बाद अगर आपने कोई सामान लिया है और आप उस पर ईएमआई कन्वर्ट करवाते हैं, तब आपको लगभग 18 से 19-20 परसेंट तक ईएमआई चार्जेस इंटरेस्ट के रूप में आपसे ले लिए जाएंगे। और वहीं अगर आपने टाइम पे पेमेंट नहीं करते तब 36% तक आपसे ये इंटरेस्ट वसूल करते हैं। तो ये कौन सा बेनिफिट वाला सौदा हुआ? मेरा ही पैसा मैंने सामने वाले को दिया, फिर उसके अगेंस्ट में मैं उधार भी ले लेता हूं और फिर उसी पैसे पे मैं ब्याज भी भर रहा हूं। तो क्या ये समझदारी वाला सौदा है? बिल्कुल नहीं।
अगर आपको यही डील करनी है तो इससे बेहतर होगा कि आप वो अपने पैसे अपने सेविंग अकाउंट में एक अलग से अकाउंट ओपन कर लें और उसमें वो फंड रखें, और आपको जब भी ज़रूरत होती है तो उसमें से वो पैसा यूज़ करें और रिटर्न का एक खुद अपने ही आपको आप इंटरेस्ट पेड करें कि अगर मैं ये पैसा लिया है तो मुझे चार महीने में किस्तों में पैसा पूरा करना है, बट पूरा इंटरेस्ट के साथ। अगर आप यही टेक्निक, क्योंकि अगर आप जब कंपनी का क्रेडिट कार्ड ले लेते हैं तो वहां भी तो आपको इंटरेस्ट देना पड़ता है, तो इससे अच्छा है कि वही पैसा आप खुद के लिए खुद को क्रेडिट दें, क्योंकि वो भी आपको फ्री में क्रेडिट कार्ड नहीं दे रहा है, वो आपसे इंटरेस्ट लेगा, ज़रूर लेगा। अगर आपने एक दिन की भी चूक कर दी तो पूरा का पूरा रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज कर लेगा। तो अब आप समझ गए क्या पैसा बाजार वाला क्रेडिट कार्ड अभी भी आप लेना चाहेंगे? कमेंट करके जरूर बताइएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में आपसे जल्दी ही मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय। और प्लीज़ अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलते रहें ताकि अपडेट। Bye bye.